जिससे आप 10 मिनट के अंदर अंदर अपनी dry skin जो दूप में बैटनेंगे वज़े से डाल हो जाती है संटैन हो जाता हो उसको खताम देने का त्रिक अप रहेंगे उसके लिए सबसे पहले आपको fresh aloe vera चाहिए आपके पास shred made आप बाजार किया हो पी स्कमाल कर सकते हैं बट best है कि आपके पास fresh oil एक पीस आपने ले लेना है उसका जयो थोड़ा सा आपनी निकालेना है यह सबसे easy इसलिए है कि इस तरिके से आपको जल को जो आपको grinding करना पड़ेगा उसके pieces काटना वो मुश्किल है फोड़ी सी एक चमच के बराबर आपने aloe vera gel ले लेनी है अगर आपके पास बाजार की आप आपके एक चमच ले ले यह एक चमच fresh aloe vera gel है इसमें आपने आप शामिल करना है आदा टीस्पून या एक चो थाई टीस्पून हल्दी का उसके बाद इसमें आपने मिलाना है संदल वुड पॉडर बजार से पॉडर की शेकल में भी मिल जाता है यह मैंने खुट क्राइन किया है तो आप यह देख सकते हैं इसको scrubbing के लिए बेहतरीन चीज़ है आपके पास कोई भी हो आप इसमें आदा चमच यह चमच शामिल करनें उसके बाद एक ही चमच इसमें आपने मिलाना है रोस वाटर यानिके गुलाब कारण और इसमें आपने लास में मिलाना है आदे लिमू का रस तमाम चीज़ों कुछी तरह से मिक्स करेंगे जब तक भी इसको मिक्स कट आप माम फ्रेंट से रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप रोजाना मेरे चैनल पे न्यू वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें उसके साथ बेल का जो आइकन बनेगा उसके भी क्लिक करें इस तरह से मेरे चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और रोजाना जैसे मैं नहीं वीडियो अपलोड करूँगी आपके पास आटोमेटिकली इसका मैसिज आ जाएगा और आप न्यू वीडियो देख सकेगे वो जो पहले की फ्रेंट्स है उन्होंने बैल आइकन को चेक कर लें उसी वज़ा से आपको इसका नोटिफिकेशन वीडियो का नहीं मिल पाता है तो आप बैल आइकन को दुबारा से चेक कर लें फाइनली यह पेस्ट रेडी अब आपने इससे अपने चेहरे पे हाथों पे अच्छी तरह से यह पाउट अप्लाई कर लेना है पांच मिनेट के लिए आप अपने चेहरे पे इसका हलके हाथ से मसाज करें उसके बाद जो है आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजें तक्रीबन 10 मिनेट के लिए दो मिनेट अपने चेहरे पर अपने हाथों पर इसका मसाज करना है इससे आपकी skin को बहुत अच्छा जाएगी आपकी skin जो dry हो जाती है बहुत push और पेरो नक्स हो जाती है वो बहुत अच्छे soft और non-momland के एक ही दफ़ा की स्कमाद से हो जाएगी एक मिनट तक मसलसल आप अपने चेरे पर इसका मसाज करें और इसी एक मिनट के अंदर आप जो है वो result आपको नजर आजाएगा देखें आपके इतने left hand आप परक देखें राइट hand पर भी केने के बाद आपको परक यही पर नजर आगी होगा उसके बाद आपने क्या करना है एक मिनट एक तो मिनट के मसाज के बाद आपने अपने चेरे को बाश कर देना है बाश करने के बाद एक step और हाथों को बाश कर लेने के बाद आप इस पर soothing lotion जो हो अपलाई करें अगर आपके पास नहीं है तो जो भी winter में आप lotion इसक्तमाल कर रहे हैं वो लास्टनी अपने जाजब हो जाएगा lotion स्किप के अंदर और आप देखेंगे कि आपके स्किन बूफ़ा भी soft और नर्म मुलाइम और साफ सुत्री हो जाएगी वीडियो हमारी खत्म हो चुकी है इसके साथ ही आप हम से request करूंगी कि इस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ share भी करें आप सबको इसका method पता है वीडियो के निचे share का बटन आ रहा है स्क्रीन पर भी दिखाया जा रहा है इस पर click करें और उसके बाद जहां भी आपके दोस्त है वाटसाप पे ट्वीटर गूगल पास जहां भी है वहां click करके अपने फ्रेंट्स को वीडियो का लिंक पेज दीए ताक कि वो भी winter में इस तरह के मसायस अपके साथ पेश आते है तो आपने dry skin का बहुत असानी से इलाज कर सके इसका बहुत अच्छा आपको इतनी मैना से वीडियो बनाई है एक लाइप तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुवारा कैसे ढूडेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे सेनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमार आने वाली तमाँ वीडियो आप तक पास देखेंगे